नमस्कार, Pradeep Kaushik, motivational trainer and speaker, आप सब लोगों का आपके अपने चैनल Ek Safar mere saath में दिल से स्वागत करता हूं। आप सब लोगों के कमेंट्स आए हैं और फ़ोन कॉल भी आए हैं कि सर NURSING OFFICER के बारे में एक वीडियो बनाएं। तो मेरा फ़र्ज़ है कि मैं आपको बिल्कुल सटीक जानकारी दूं, तो इसलिए मैंने पूरा अध्ययन किया इसका और मैंने पता किया, लेटेस्ट अपडेट पता किया, तो पूरी अपडेट लेकर मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ। सबसे पहले 5/7/2018 में आपका ये वैकेंसी का नोटिस आया था, जो था दो बटे दो दो हज़ार अट्ठारह, जो ऐड था आपका ये आया था। और आपकी जो पोस्ट कोड थी वो थी आपकी तीन बटे अट्ठारह NURSING OFFICER। जो डिपार्टमेंट है आपका वो था हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर। आपका क्लासिफिकेशन था सी और ग्रेड पे था छियालीस सौ रुपये। और आपकी टोटल पोस्ट थी सिक्स एट फोर, छः सौ चौरासी पोस्ट थी। फिर इसमें अमेंडमेंट आया था एक, वो अमेंडमेंट एडमेंट बोल सकते हैं इसको, बढ़ोतरी हुई थी, तो वो ये है आपका kind attention of the candidate for the post code तीन बटे अट्ठारह NURSING OFFICER is invited towards vacancy notice advertise vide advertisement number दो बटे अट्ठारह डेटेड पाँच सात दो हज़ार अट्ठारह as requested by health and family department G N C T D vide letter number ये ये ये। The vacancy aforesaid post have been revise as per details given below. ठीक है, तो आपकी vacancy advertise for the post code तीन बटे अट्ठारह पहले थी six eight four, U R three four five, O B C one eight five, S C one zero three, S T fifty one, O H twenty one, ex serviceman sixty eight. Remaining vacancies up to दो हज़ार अट्ठारह वो है total three four zero, U R one seven one, O B C ninety two, S C fifty one, S T twenty six, जो आपकी बढ़ी है वैकेंसी, ओ एच वन फोर और एक्स सर्विसमैन थ्री फोर। तो revise total vacancies one plus two, जो वन प्लस टू ये दोनों जोड़ दी गई हैं for the post of three by eighteen, ये हो गई हैं एक हज़ार चौबीस, यू आर की पाँच सौ सोलह, ओ बी सी की दो सौ सतहत्तर, एस सी की एक सौ चौवन, एस टी की सेवेंटी सेवन, ओ एच की फोर्टी वन और एक्स सर्विसमैन की एक सौ दो। The other terms and condition of the advertisement shall remain the same. The aforesaid vacancies are provisionally and liable to change any time. ठीक है, ये था छब्बीस आठ आपका उन्नीस का। ठीक है, छब्बीस आठ उन्नीस का। अब फिर दोबारा से आते हैं हम ऐड पर। यहाँ पे अब हम आपकी देखेंगे कि आपकी क्वालिफिकेशन और डेट, आपकी, अ, एज क्या है, ठीक है। तो ये रहा NURSING OFFICER health and family department. आपकी असेंशियल क्वालिफिकेशन है मैट्रिकुलेशन और इट्स इक्विवेलेंट, इसलिए कोई आपको कोई भी इसमें डाउट नहीं रहना चाहिए अब NURSING OFFICER की पोस्ट के लिए, ठीक है। कोई भी डाउट आपके मन में न रहे, इसलिए मैं इसको लेकर आया हूँ। तो और फिर है A grade certificate in nursing from a recognise institute, certificate in midwifery, should be able to speak Hindustani fluently. Experience कुछ नहीं चाहिए। आपका, अ, पे स्केल है 9300 से लेकर 34800, ग्रेड पे है 4600। अच्छा, एज लिमिट है बिलो 32 ईयर्स, ठीक है, 32 साल तक है आपकी। एज रिलैक्सेबल है S C S T O B C department candidate, ex serviceman, P H etcetera in accordance with the instruction order issued by government of India D O P T from time to time. This post is identify suitable for P H O H O L special disability person candidate as per requisition of user department. तो ये था आपका एज का, ठीक है। अब, अ, कितना कितना रिलैक्सेशन है एस टी एस टी को, वो भी हम बता देते हैं आपको, क्योंकि आपको कोई भी कंफ्यूजन न रहे, क्योंकि आपका Final Result आने, आने वाला है इसका, और आप सब लोग अच्छी पोस्ट ले लेंगे। ये रहा देखिए, एस सी एस टी 5 साल, ओ बी सी 3 साल, पी एच 10 साल, P H plus S C S T 15 years, P H plus O B C 13 साल, ठीक है। Departmental candidate with at least 3 years continuous service, वो 5 साल है। Meritorious sports person up to 5 years, और ex serviceman group C and B non gazetted period of military service plus 3 years, widow divorce women up to age of 35 years, up to 40 years for S C S T and, uh, 38 for O B C. This will be regulated as per D O P T guideline, ठीक है। तो ये आपका था एडवर्टाइजमेंट जो हमने बताया, और आपकी जो वृद्धि हुई थी पोस्ट में हमने वो भी बता दी थी कितनी हुई है, कैसे हुई है, ठीक है। तो अब चलते हैं आपका फिर आपका एग्ज़ाम कब हुआ, तो आपकी एग्ज़ाम डेट ये आई थी, ठीक है। NURSING OFFICER 30/8/2019, NURSING OFFICER 29/8/2019। तो इस तरह से आप देख सकते हैं आपकी डेट थी, डेट शीट आई थी आपकी, और आपका, आपने अपने डाउनलोड किए होंगे एडमिट कार्ड। ठीक है, तो ये आई थी 19/7/2019 में आपकी डेट शीट आई थी। तो आपने चेक किया होगा और उस हिसाब से आपने एग्ज़ाम के लिए एडमिट कार्ड निकाले होंगे। अब इसके बाद में आया आपका Result. ठीक है, तो ये रहा आपका Result. कुल पोस्ट थी आपकी 1024, मैं पहले ही बता चुका हूँ। ठीक है, आपके एग्जाम हुए थे 27, 28, 29 एंड 30 अगस्त एंड 30 सितंबर। ठीक है, तो कुल बच्चों ने भाग लिया था 39755, 39,755 बच्चों ने भाग लिया था और उनके मार्क्स ओ, ओ, ओ ए आर एस में मॉड्यूल पर दिखाए गए हैं, जो ऑनलाइन है वहाँ पर आप चेक कर सकते हैं। अभी भी होंगे आपके मार्क्स। जो बच्चे सेलेक्ट हुए हैं you are एक सौ पंद्रह पॉइंट टू एट और जिसकी डेट ऑफ बर्थ है 10/6/1990, is the last candidate in U R category. ठीक है, तो ये जो ये स्टार का मतलब है ये the candidate having date of birth as 10/6/1990 is the last candidate in U R category, right. तो you are में गई थी एक सौ पंद्रह पॉइंट टू एट। अब ओ बी सी, ओ बी सी में गई है 85.93, एस सी में गई है वन, एस सी में गई है आपकी one hundred point nine nine. Double star लगा हुआ है, उसका मतलब है कि जो लास्ट कैंडिडेट है उसकी डेट ऑफ बर्थ 10/5/1995। इसी तरह से आप देख सकते हैं बाकी की है। तो अब बच्चों के जो क्वेश्चंस अराइज हुए हैं कि सर लेटेस्ट डेवलपमेंट बताइए क्या हो रहा है इसका, और ये जो आपकी मेरिट है ये कितनी ऊपर जा सकती है Final Result में। तो सीधा सा बात है कि 5 नंबर आपके बिल्कुल बढ़ेंगे। जैसे you are की एक सौ बीस पॉइंट टू एट जा सकती है, ओ बी सी की नब्बे पॉइंट नाइन थ्री जा सकती है, एस सी की एक सौ पाँच पॉइंट नाइन नाइन जा सकती है, एस टी की निन्यानवे पॉइंट सिक्स सिक्स जा सकती है, एक्स सर्विसमैन की सिक्सटी फोर पॉइंट वन जीरो जा सकती, सिक्सटी नाइन पॉइंट वन जीरो जा सकती है, और पी एच ओ एच की 65.17 जा सकती है। और ये मैक्सिमम है, ठीक है, इससे नीचे ही रहेगा, आप बिल्कुल टेंशन ना लें। तो ये तीन, दो से तीन गुना बच्चे बुलाए थे इन्होंने, तो इसलिए इनका ये है। तो ये तो हो गई आपकी कि आपकी कितनी जा सकती है। अब है क्योंकि ये जो हमारा महीने चल रहे हैं ये बीमारी से ग्रसित हैं और कोविड नाइन्टीन लगा हुआ है, तो गवर्नमेंट को ज़रूरत है मेडिकल बंदों की, तो ये जो वैकेंसी है बहुत जल्दी संपूर्ण होने की संभावना है। ठीक है, तो आपका Result एक दो महीने में आ सकता है, हो सकता है अगले महीने ही आ जाए अगर प्रभु की कृपा रही तो, अगर काम शुरू हो गया अच्छी तरह से डी ट्रिपल एस बी में। ठीक है, अगर डी ट्रिपल एस बी में काम अच्छे से शुरू हो गया तो आपका नेक्स्ट या अगले महीने में आ सकता है। और आपकी जो ज्वाइनिंग है वो दिसंबर के एंड तक या जनवरी में आपकी होने की पूरी संभावना है, क्योंकि आपका जो ये NURSING OFFICER का जो वर्क है ये रिलेटेड है सीधा हेल्थ से, कोविड नाइन्टीन से, तो गवर्नमेंट को उसके हॉस्पिटलों में बहुत ज़रूरी है। तो wish you all the best और आपका Result जल्दी आए इसी कामना करते हुए फिर मिलेंगे आपको। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।